ये है SWADESH VAANI.
SWADESH VAANI.
नमस्कार, शुभ संध्या, जोहार। 18 फरवरी 2021 की खबरों के साथ ये है SWADESH VAANI। इस समाचार के प्रायोजक हैं डीड्स इंफ्रा, सबका सपना रांची में घर हो अपना। आइए सुनते हैं कुछ महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय खबरें। नाइजीरिया में सेना की वर्दी में आए हमलावरों ने कॉलेज को बनाया निशाना। हमलावरों ने 100 से अधिक छात्रों और शिक्षकों को बंधक बनाया है। हालाँकि अभी ये साफ नहीं हो पाया है कि ये हमलावर कौन है। यूएन चीफ एंटोनियो गुतरस ने भारतीय महिला उषा को यूएनडीपी की अवर महासचिव एवं एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेटर किया नियुक्त। संयुक्त राष्ट्र के प्रवक्ता ने जारी किया बयान। ऑस्ट्रेलिया में Facebook ने न्यूज़ दिखाने वाली सभी वेबसाइटों को किया बैन। आपातकालीन सेवाएँ भी हुई प्रभावित। आइए चलते हैं राष्ट्रीय खबरों की ओर। महाराष्ट्र में कोरोना के केसों में फिर तेज बढ़ोतरी। बीते 24 घंटे में यहां चार हजार सात सौ सत्तासी नए संक्रमितों की हुई पहचान। यह संख्या 5 दिसंबर के बाद सबसे ज्यादा। कोरोना टीकाकरण के मामले में भारत दुनिया में अमेरिका और इंग्लैंड के बाद तीसरे नंबर पर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने जारी किया बयान। मंत्रालय ने बताया कि देश भर में 94 लाख से ज्यादा स्वास्थ्य कर्मियों और कोरोना योद्धाओं को लगाया जा चुका कोविड 19 का टीका। कृषि कानूनों के विरोध में आंदोलनरत किसानों ने कई राज्य, खासकर उत्तर प्रदेश और हरियाणा में रेल रोको आंदोलन चलाया। इसके तहत किसानों ने कई जगहों पर रेल पटरियों पर बैठकर प्रदर्शन किया और ट्रेनें रोकी। आइए सुनते हैं अपने झारखंड की कुछ खबरें। देवघर में अंडर 15 नेशनल कुश्ती चैंपियनशिप का जून में किया जाएगा आयोजन। देश भर के 1300 से ज्यादा पहलवान लेंगे भाग। झारखंड राज्य कुश्ती संघ ने जारी किया बयान। रांची यूनिवर्सिटी में मेडिकल कॉलेज बनाने पर सहमति। अगले सेशन से एयर होस्टेस कोर्स की होगी पढ़ाई। प्रोवीसी डॉक्टर कामिनी कुमार की अध्यक्षता में सिंडिकेट की हुई बैठक, जिसमें मेडिकल कॉलेज स्थापित करने से संबंधित प्रस्ताव को प्रदान की गई स्वीकृति। आइए सुनते हैं कुछ खबरें खेल जगत की। अमेरिका की जेनिफर ब्रैडी पहली बार ग्रैंड स्लैम के फाइनल में पहुंची। तीन बार की ग्रैंड स्लैम विजेता जापान की नाओमी ओसाका से भिड़ेंगी।
आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बने क्रिस मॉरिस। मॉरिस को राजस्थान रॉयल्स की टीम ने 16.25 करोड़ देकर अपनी टीम में किया शामिल। इंडियन प्रीमियर लीग के चौदहवें सीजन के लिए नीलामी चेन्नई में जारी। ये थे अब तक के समाचार। इसके अलावा अन्य खबरों की जानकारी के लिए आए हमारी website Swadesh Vaani dot com पर या हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।